अलनीनो का आगमन जल्दी होने से सोयाबीन, गेहूं एवं मक्का का उत्पादन प्रभावित होने की संभावनाएं बढ़ती जा रही है। दरअसल विषुवतीय प्रशांत महासागर में समुद्री सतह का तापमान लगातार ठंडा होता जा रहा है, जिससे अलनीनो मौसम चक्र के निर्माण की संभावना बढ़ती जा रही है। इसका आगमन भी जल्दी होने की उम्मीद है। अलनीनो मौसम चक्र के प्रभाव से उत्तरी गोलार्ध और खासकर एशिया महाद्वीप में भारी बारिश होती है, जबकि दक्षिणी गोलार्ध में सूखे का संकट बना रहता है। दक्षिणी गोलार्ध में कम बारिश होने पर खासकर गेहूं, मक्का एवं सोयाबीन का उत्पादन प्रभावित होने की आशंका है। इसके तहत खासकर अर्जेंटीना एवं ब्राजील में फसल कमजोर रह सकती है। ऑस्ट्रेलिया पर भी इसका प्रकोप हो सकता है। उल्लेखनीय है कि ब्राजील तथा अर्जेंटीना से सोयाबीन एवं मक्का का भारी निर्यात होता है, जबकि ऑस्ट्रेलिया एवं अर्जेंटीना गेहूं के अग्रणी निर्यातक देशों में शामिल हैं। ब्राजील में सोयाबीन तथा मक्का की बिजाई सितंबर में शुरू होने वाली है। हालांकि चालू वर्ष के दौरान काला सागर क्षेत्र के देशों में मौसम की हालत अनुकूल नहीं रही, जिससे खाकर रूस एवं यूक्रेन में गेहूं एवं उत्पादन घट गया, लेकिन रूस में गेहूं का पिछला बकाया स्टॉक मौजूद होने से उसे निर्यात मोर्चे पर कोई खास समस्या नहीं हो रही है। यूक्रेन से निर्यात घटने की संभावना है। अमरीका एवं कनाडा में बारिश की हालत कुल मिलाकर सामान्य रही। ऑस्ट्रेलिया तथा यूरोपीय संघ की फसल पर नजर रखी जा रही है। ला नीना का प्रभाव अभी तक पूरी तरह दिखाई नहीं पड़ने से ऑस्ट्रेलिया के कई भागों में अच्छी बारिश हुई है, जिससे शीतकालीन फसलों को राहत मिल रही है। इसमें गेहूं भी शामिल है। यूरोपीय संघ के सदस्य देशों में मौसम सामान्य रहने से इस बार फसलों को ज्यादा नुकसान नहीं हुआ। ला नीना के प्रकोप से असली संकट अगले वर्ष के कृषि उत्पादन के लिए पैदा होने की आशंका है। अगस्त के अंत या सितंबर के आरंभ में इसका आगमन हो सकता है, जिससे दक्षिणी गोलार्ध के देशों में फसलों पर खतरा बढ़ने की आशंका है। ब्राजील एवं अर्जेंटीना में स्थिति खराब हो सकती है, जबकि कई अन्य देश भी इससे प्रभावित हो सकते हैं। Bureau report, Market Times TV.